गेहूं के आटे से बनी हुई एकदम खस्ता और बहुत ही टेस्टी ये तुअर की कचौरी है, जो हरी भरी तुअर से भरी हुई है। और इसके साथ में खाने के लिए मैंने बनाई है एकदम टेस्टी सी आंवले की चटनी। नमस्ते दोस्तों, मैं शीला मौर्य अपने channel Sheela's mood of food में आपका स्वागत करती हूँ। और आज मैं बनाने जा रही हूँ ये हरी भरी तुअर से भरी हुई एकदम टेस्टी और एकदम खस्ती गेहूं के आटे से बनी हुई खस्ता कचौरी और आंवले की चटनी, जो इसके साथ बहुत ही अच्छी लगती है। ये खस्ता कचौरी बनाने के लिए मैंने तुअर की जो फली होती है उसको तोड़ के उसके दाने निकाल लिए हैं। अब उसको धुल के साफ़ कर लेंगे और उसके बाद में हम इसका कचौरी बनाएंगे। कचौरी बनाने के लिए मैंने पहले आटा लगाना है, तो दो कप गेहूं का आटा लिया है मैंने। घर में आप रोज़ जो रोटी बनाती हैं वही आटा ही इसमें यूज़ करूँगी मैं, और उससे ही इतनी अच्छी कचौरी बनेगी कि आप किसी को बताएंगे नहीं तो पता भी नहीं चलेगा कि ये गेहूं के आटे की कचौरी है। तो इसमें नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, दो चम्मच फ्रेश क्रीम डालेंगे दूध की, और दो चम्मच घी डाला है मैंने पहले, और उसके बाद में एक पिंच सोडा डालेंगे और सब चीज़ों को हाथों से मसल के अच्छी तरीके से इसमें मिलाएंगे।
मोयन को आटे के साथ में बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करिए और मुट्ठी बना के देख लीजिए। अगर मुट्ठी नहीं बन रही है तो थोड़ा सा मोयन और डाल दीजिए और उसके बाद में फिर अच्छी तरीके से मिक्स करके तभी हम इसको आटे को लगाएंगे। अब देखिए हमने इस तरह से मिला लिया है और अब हम चेक कर लेंगे आटे की मुट्ठी देखिए इस तरह से बन रही है। तो अब हम जो है इसको गूँथ लेंगे। आटे को गूँथने के लिए मैंने नॉर्मल पानी लिया है। अब इसी पानी से आप अच्छी तरीके से इसको गूँथिए और आटे को बहुत ही हार्ड या बहुत कड़क नहीं बनाना है हमको, और ना ही बहुत सॉफ्ट कर देना है।
मीडियम आटा लगाएंगे और हम इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट देंगे। तब तक हम स्टफिंग बनाएंगे। जो हमने तुअर छील के धुल के साफ़ करके रखा है उसको हमको मिक्सर में पीस देना है। आप मिक्सी में इसको डाल के और पीस दीजिए और देखिए इस तरह से हमने इसको पीस दिया है अब एकदम अच्छी तरीके से। और अब हम चलेंगे इसकी थोड़ी सी अदरक लेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो तीन हरी मिर्च ले लीजिए अगर आपको तीखा पसंद है तो। और उसके बाद में उसको कूट के उसका एक पेस्ट बना लेंगे। दो प्याज को मैंने काट के रखा है, करी लीव्स लिया है और अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट लिया है। अब एक कढ़ाई में तेल लेंगे, उसमें डालेंगे पहले हींग और उसके बाद उसी में डालेंगे राई और थोड़ा सा जीरा डालेंगे। जब राई और जीरा अच्छी तरीके से तड़कने लगे तब हम इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे। राई और जीरा को अच्छी तरीके से तड़कने दीजिए। उसके बाद में इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे प्याज, जो हमने दो प्याज काट के रखी थी उस प्याज को डाल रहे हैं। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज स्किप कर दीजिए, आप मत डालिए।
बाकी सब प्रोसीजर वैसे ही करना है जैसे मैंने इसमें किया है।
पर उसके बाद में प्याज को हल्का सा ट्रांसलूसेंट होने दीजिए। अब अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट जो हमने बनाया है उसको डालेंगे।
इसके साथ में डालेंगे हम कुछ मसाले, आधे छोटे चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच लाल चम, लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया जीरा पाउडर और गरम मसाला। इन सब मसालों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे।
अब जो हमने तुअर पीस के रखा है उसको भी हम इसे में डालेंगे और धीमी आंच पे सब मसालों के साथ में इसको मिक्स करेंगे। नमक स्वाद के अनुसार आप इसमें डाल दीजिए और धीमी आंच पे इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके ढक देंगे और बीच बीच में चलाते हुए इसको थोड़ी देर पकाएंगे और ये अच्छी तरीके से पक भी जाएगा।
थोड़ी देर ही पकाएंगे तो फिर ये अच्छी तरीके से पकने लगेगी। थोड़ा सा स्टिकी होता है, चिपक, चिपकेगा, लेकिन बाद में फिर आप इसको ढक के रखेंगे ना तो ये छूट भी जाएगा। अब इसमें थोड़ा सा मैंने चाट मसाला डाला है जो इसके टेस्ट को बहुत ही अच्छा कर देता है। तो थोड़ी देर धीमी आंच पे जब पकाएंगे तो इसकी स्टफिंग इस तरह से बन के तैयार हो जाएगी। इसका कलर भी चेंज हो जाता है, थोड़ा सा एकदम ग्रीन से ये थोड़ा सा पकने के बाद इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है। अब स्टफिंग तैयार है इसकी। अब हमने जो आटा रखा है उस आटे को हाथ से अच्छी तरीके से मसल देंगे। अब हम कचौरी बनाना शुरू करेंगे। तो जो हमने स्टफिंग बनाई है उसकी एक छोटी-छोटी सी ऐसे गोल गोल लोइयाँ बना लीजिए आप, जिसे भरने में आपको आसानी हो। इस तरह से छोटी-छोटी गोलियाँ बना रखेंगे, उसके बाद में हम इसको भरेंगे। अब हम आटे की ये लेंगे लोई उसमें से और उसमें इन गोलियों को जैसे मैं बता रही हूँ इस तरह से आप पहले एक हाँ होल करिए और उसके बाद में उसके अंदर इसको भर के और अच्छी तरीके से दबाते हुए चारों तरफ से इकट्ठा करके इसको बंद कर दीजिए। ठंडक के सीज़न की बहुत सी रेसिपीज़ जैसे सूप है, हल्दी का अचार है, अलग-अलग तरीके के आंवले के अचार और जूसेस, ये सब की रेसिपी मैंने बना रखी है। आप चैनल पर ज़रूर विजिट करें और अगर आपको रेसिपीज़ अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इस तरह से आप कचौरी बना लें और कचौरी को आप इस तरह से गोल गोल भी तल सकते हैं, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा फ्लैट करके और एक बार बेलन से बेल दूंगी, उसके बाद में इसको मैं तलूंगी, जिससे थोड़ी कचौरी बड़ी बड़ी भी हो जाती है और अच्छी भी लगती है। और अगर आप चाहें तो ऐसे गोल गोल भी तल सकते हैं। तो इस तरह से मैंने सबको तैयार कर लिया है पहले। अब तेल को मैंने धीमी आंच पे रखा है, बहुत ज़्यादा गर्म तेल नहीं होना चाहिए, नहीं तो कचौरी ऊपर से लाल हो जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। कम तेल में भी मैं कचौरियों को अच्छी तरीके से तलूंगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेल डालने के बाद में फिर उस तेल को बाद में यूज करना मुश्किल हो जाता है। इसके लिए हम कम तेल में ही अच्छी तरीके से तेल ऊपर से उसको डालते डालते वो कचौरियों के ऊपर तल लेंगे इस कचौरी को। और उसके बाद में देखिए एकदम फूली फूली सी कचौरी बन के तैयार होती है। गेहूं के आटे से ये कचौरी बनाएंगे तो भी आपको लगेगा नहीं कि ये गेहूं के आटे की कचौरी, इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आता है और टेस्ट में भी बहुत अच्छा होता है। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं मुझे कि आप कहाँ से ये रेसिपी देख रहे हैं। और ये देखिए इस तरह से ये बिल्कुल खस्ता और टेस्टी कचौरी बनके तैयार हो गई है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें।
धीमी आंच पे आप बनाएंगे ना तो कचौरी अच्छी तरीके से फूलेगी और खस्ती भी बनेगी। इसके साथ में मैं एक आंवले की चटनी की रेसिपी भी बना बनाऊंगी जो आप ज़रूर देखिए और आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं।
और अब मैंने तेल में से निकाल लिया क्योंकि दोनों तरफ ये बराबर पक भी गई है।
हरी तुअर या अरहर की फली हर जगह नहीं मिलती है, तो आप इस रेसिपी को हरी मटर के साथ में भी बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगेगी आपको और आप ज़रूर ट्राई करिए। और अब बनाएंगे आंवले की चटनी।
अब देखिए आंवले की चटनी बनाने के लिए सबसे पहले आंवले को धुल के साफ़ कर लीजिए और उसके बाद ऐसे छोटे-छोटे टुकड़ों में इसको काट लीजिए।
ये आंवले का ही सीज़न है तो आंवले को हर तरीके से आप उपयोग करिए और चटनी तो सबको पसंद होती है, बच्चे भी बहुत प्रेम से खा लेते हैं, इसलिए चटनी तो बना के ही रखिए।
अब इसमें लहसुन डालें, हरी मिर्च डालें, जीरा डाला है मैंने और हरी धनिया डाला है। इसके साथ में नमक डालेंगे हम स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा पानी डालेंगे। इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरीके से पीस लेंगे और पीसने के बाद में ये परफेक्ट सी एकदम अच्छी सी धनिया आंवले की चटनी तैयार हो गई है। इसको आप किसी भी चीज़ के साथ, इस कचौरी के साथ में तो ये बहुत अच्छी लगेगी ही, साथ में आप इसको पराठे के साथ में, दाल चावल के साथ में भी खाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगी और हेल्दी भी है।
कचौरी और चटनी को एंजॉय करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।